आपके बतादे कि गंगाराम और उनकी परिवार की लोग धारैस भी आदित प्रतापस्था की पास पहुँचे हैं और उन्होंने लिखित में काविदन भी दिया है और बताया कि विपक्षी गड़नी प्रार्थी गंगाराम एवं उसकी परिवार की खिलाफ थाना अमजीरा म जूटी एवं असत्य अफायार दर चुकी है घटना की समय आविदक का परिवार मितल हॉस्पिटल धार में अपनी भाई शिफनारण एवं दश्रत को भरती करवा रहा था तदा एडमीशन करवाती समय भी आविदन एवं उसका परिवार मितल हॉस्पिटल धार में ही उप उठा कथित घटना स्थल मित्ल हॉस्पिटल धार से लगभख 30 किलो मीटर दूरी परिस्थित है कथित घटना स्थल पर धार से आने चाने में लगभख एक घंते का समय लग सकता है जो कि घटना स्थल तक पहुचने में मुम्किन नहीं है दरश्टत पतेल ने विपक्षी की भाई की विरुध अमझेरा थाने पर एफाइयार दर्श करवाई थी जिसके बदले की भावना स्वरूप विपक्षीगण की भायों ने आविदक गंगाराम इवं उसकी परिवार की विरुध आसत्य जूटी इवं पुलस की साथ मिलकर जूटी एफाइयार बिना किसी जा पर आकर चांद से मानने की धमकी दे रहा है ग्लोबल इंडिया टीवी के लिए धार से दिनेश मिनारा के रिपोर्ट